Good morning. Mm, today our new topic is chopper. Chopper is also known as a DC transformer. देखिए चॉपर के बारे में आज हम बात करेंगे। चॉपर जो है हमारा वो ऐसे ही काम करता है जैसे कि डीसी ट्रांसफार्मर काम करता है। मतलब क्या है कि वो हमें डीसी में ही इनपुट लेगा, डीसी में ही आउटपुट देगा, उसका डीसी में इनपुट डीसी में आउटपुट होगा और जैसा डीसी हमें चाहिए होगा, फॉर एग्जांपल अगर हमने इनपुट में फिक्स डीसी दिया है और आउटपुट में हमें वेरिएबल डीसी चाहिए तो हमें ऐसा डीसी देता है। चॉपर का काम होता है डीसी टू डीसी कन्वर्जन, एक ऐसा डिवाइस जो डीसी से डीसी में कन्वर्जन करता है। जैसे यहाँ पर देखिए, इन्होंने डीसी में वैल्यू ये थी एम्पलीट्यूड की, जब इसका आउटपुट आया तो इसकी वैल्यू ये थी। ये देखिए, ये कम है, ये ज़्यादा है, ठीक है। डीसी चॉपर हम जो भी इस्तेमाल करते हैं वो मेनली दो तरह के होते हैं डीसी चॉपर, ठीक है। पहला जो होता है वो होता है एसी लिंक चॉपर और दूसरा जो होता है वो होता है डीसी चॉपर। मेरा पूरा लेक्चर हिंदी में है, सो आप लोग को अगर इंग्लिश में लिखी हुई चीज़ों से दिक्कत हो रही हो तो जो जो मैं बोलता जाऊंगा उसको आप हिंदी में कन्वर्ट करके आराम से लिख सकते हैं उसको as a notes. AC link chopper में क्या होता है? एसी लिंक चॉपर में जैसा कि इसमें लिखा हुआ है कि एसी लिंक चॉपर जो होता है उसमें प्रॉब्लम ये होती है कि इनपुट डीसी में जाता है और आउटपुट डीसी में आता है, बट बीच में कुछ फंक्शन एसी के होते हैं। कैसे होते हैं? डीसी इनपुट हमने दिया तो पहले उसको एसी में कन्वर्ट करते हैं वाया इन्वर्टर, एसी में कन्वर्ट किया जाता है। उसके बाद इन्वर्टर से जो आउटपुट निकलता है, देखिए इन्वर्टर से जो आउटपुट निकलता है एसी में, उसको हम ट्रांसफार्मर में देते हैं, ठीक है। हमने डीसी दिया इन्वर्टर में, इन्वर्टर से एसी निकला, उसको हमने ट्रांसफार्मर में दिया। ट्रांसफार्मर में देते हैं तो उसको हमको जैसे भी कन्वर्ट करना हो, स्टेप अप या स्टेप डाउन, हम उसको कन्वर्ट करते हैं। अब इस डायग्राम के हिसाब से मान लेते हैं स्टेप डाउन में कन्वर्ट कर रहे हैं, स्टेप डाउन में कन्वर्ट करते हैं, फिर जो एसी यहाँ से बाहर निकलता है फिर अगेन उसको रेक्टिफायर में देते हैं, ये रेक्टिफायर है, ठीक है। वो रेक्टिफायर फिर उसको डीसी में कन्वर्ट कर देता है और हमें डीसी में इनपुट और डीसी में आउटपुट निकल आता है। लेकिन बीच का जो फंक्शन है वो एसी का है, जिसमें कि एसी में कन्वर्जन हो जाता है, फिर ट्रांसफार्मर है। तो इस वजह से इस तरह के चॉपर को एसी लिंक डीसी चॉपर कहा जाता है। वो चॉपर जो एसी लिंक होता है, बीच में एसी होता है। अब क्योंकि इसमें ज़्यादा फंक्शंस होते हैं इस वजह से थोड़ा बल्कि भी होता है और इसका जो टाइम होता है, पल्सेटिंग टाइम, वो थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि इसको प्रोसेस ज़्यादा यूज़ करने पड़ते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये करंट सिनेरियो में ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाता क्योंकि उसकी एफिशिएंसी उतनी ज़्यादा नहीं होती है और कॉस्टली भी बहुत होता है, उतना कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होता ये, ये काफ़ी कॉस्टली भी होता है, ठीक है। अब हम इसके बाद बात करते हैं दूसरे की, वो है डीसी चॉपर।
या फिर सिर्फ चॉपर। अगर हम चॉपर की बात कर रहे हैं, चॉपर शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं इस किताब में या कहीं पर भी या मेरे नोट्स में या जहाँ पर भी, तो आप उसको समझिए कि हम डीसी चॉपर की ही बात कर रहे हैं। ठीक है, डीसी चॉपर के बारे में जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है कि it's a static device, वो एक ऐसा डिवाइस है जो फिक्स्ड डीसी को वेरिएबल डीसी में कन्वर्ट करता है, फिक्स्ड डीसी को वेरिएबल डीसी में कन्वर्ट करता है। ठीक है, और जो चॉपर होता है उसकी स्विचिंग बहुत तेज़ होती है, बहुत तेज़ होती है। इस वजह से जो हम जब सर्किट बनाएंगे तो जिसमें जो चॉपर का सिंबल होगा वो एक स्विच जैसा ही दिखाया जाएगा। तो आप उसको याद रखिए कि चॉपर का सिंबल जनरली स्विच जैसा दिखाया जाता है। ठीक है, इसका इस्तेमाल मेनली कहाँ कहाँ होता है, तो वो होता है ट्रॉली क्रेन्स में, माइंस हॉलर में, हॉलर मतलब जो खोद के निकालने वाली चीज़ें, ठीक है, एटसेट्रा, इन सब में। ठीक, इसको हम क्या बोल सकते हैं, chopper is a DC equivalent to an AC transformer. Chopper AC transformer के ही इक्विवेलेंट है डीसी के लिए, मतलब जो काम एसी में ट्रांसफार्मर करता है वही काम डीसी में चॉपर करता है। ठीक है, मतलब डीसी को डीसी में कन्वर्जन और या तो स्टेप डाउन या स्टेप अप जो भी है। फिलहाल ये जो डायग्राम बना उसके हिसाब से ये स्टेप डाउन चॉपर है। ठीक है, मोस्टली स्टेप डाउन चॉपर का ही इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए हम स्टेप डाउन चॉपर ही समझेंगे, लेकिन पहले आप उसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। उसके बाद now we should talk about the principle of chopper operation. यानी जैसे हम लोग ट्रांसफार्मर को दो भागों में मानते थे, स्टेप अप और स्टेप डाउन, जिस तरह से वो काम करते हैं, उसी तरह से चॉपर में भी दो भाग होते हैं, स्टेप अप और स्टेप डाउन। देखिए यहाँ लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसमें जैसा कि है, chopper is high speed on off semiconductor switch. ठीक है, high speed on off semiconductor switch है। On the ground of operation there is two types. ठीक है, ऑपरेशन के हिसाब से इसके दो टाइप होते हैं, step up chopper, step down chopper. ठीक है, अब ये सब डीसी चॉपर की हम बात कर रहे हैं। मेनली चॉपर दो प्रकार के होते हैं, AC link chopper, DC chopper. अब डीसी चॉपर के अंदर ये सब बात करें, स्टेप अप स्टेप डाउन। हालांकि वो एसी लिंक में भी होते हैं, लेकिन हम, हम डीसी की ही यहाँ बात कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे पहले बात कर रहे हैं स्टेप डाउन चॉपर, यानी इसको हम लोग बक चॉपर या बक कन्वर्टर भी कहते हैं। बक चॉपर या buck converter, step down chopper. ठीक है, ये देखिए इसका डायग्राम, यहाँ पर हमने स्विच, यहाँ देखिए यहाँ स्विच है। ठीक है, सोच क्या है, इसी को चॉपर कहते हैं, एस डब्ल्यू स्विच को डिनोट किया गया है। यहाँ फ्री व्हीलिंग डायोड लगाया गया है, आगे इंडक्टर है और फिर लोड है। ठीक है, अब इसके डायग्राम के विषय में थोड़ा चर्चा करते हैं कि स्टेप डाउन चॉपर कैसे हुआ, ये जो भी हुआ कैसे हुआ ये। ठीक है, देखिए हमारे पास इनपुट में डीसी है, देखिए डीसी हमने इनपुट में दिया, तो जाहिर सी बात है इनपुट वोल्टेज का सिंगल एक लाइन होगा जो डीसी में होता है।
आउटपुट में क्या हो रहा है, जब हम स्विच को क्लोज कर रहे हैं यानी स्विच ऑन कर रहे हैं तो सप्लाई ऐसे होते हुए जा रही है, ऐसे, समझ रहे हैं बात को, इसमें नहीं जा रही है। जब स्विच को ऑन कर रहे हैं तो सप्लाई यूँ होते हुए जा रही है, ठीक। तो जब हम स्विच को ऑन करते हैं तो ये उसी पाथ को फॉलो करता है आउटपुट वोल्टेज भी, जिस पाथ को इनपुट वोल्टेज रहता है। लेकिन जैसे ही हम स्विच को ऑफ कर देते हैं, ऑफ कर देते हैं, इसकी पोलैरिटी बदल जाती है, लेकिन वो फोर्स करता है करंट को इस तरह से पास होने के लिए, इस तरह से, वाया फ्री व्हीलिंग डायोड, ऐसे अब, क्योंकि इधर से ओपन हो चुका है अब, ठीक है, तो वो ऐसे फोर्स करता है पास करने के लिए, ठीक है, बात समझ में आ गई। इसका मतलब क्या है, ये ओपन हो गया है, ओपन हो गया है, ठीक है। जैसे ही ये ऑफ हुआ, ये इसके थ्रू पास होना शुरू हो गया, यानी ये शॉर्ट सर्किट हो गया। फ्री व्हीलिंग डायोड यहाँ पर शॉर्ट सर्किट की तरह काम करने लगता है। यानी अगर हम इस चीज़ को समझें तो ये कुछ इस तरह का है, देखिए, रुकिए एक मिनट, ये देखिए, उस कंडीशन में ये स्विच है, ठीक है, ये इंडक्टर है, ये लोड है, ये फ्री व्हीलिंग डायोड है, ठीक है। मगर उस केस में ये ऐसे काम करता है, एकदम लोड से होता हुआ, और ये शॉर्ट सर्किट है, मतलब ये सिंपल एक लाइन बन गई, शॉर्ट सर्किट है। और जब शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो आपको पता है कि वोल्टेज ज़ीरो होता है, आप जानते हैं ना, ठीक, शॉर्ट सर्किट केस में। तो इसी तरह से यहाँ पे टी ऑफ जब होता है तो शॉर्ट सर्किट की वजह से we not की वैल्यू ज़ीरो आती है, क्योंकि ये free wheeling diode behave like a short circuit, ठीक। फिर अगेन टी ऑन होता है और फिर अगेन वही पाथ फॉलो करता है, फिर ये शॉर्ट सर्किट होता है, टी ऑफ होता है। तो इस तरह से इसका हमें स्टेप्ड आउटपुट मिलता है, जिसको हम लोग पल्सेटिंग डीसी भी कहते थे, आप लोग ने पढ़ा होगा, ठीक है। इसकी वैल्यू को हम लोग घटा बढ़ा सकते हैं। कैसे घटा बढ़ा सकते हैं इसके विषय में हम बाद में चर्चा करेंगे जब हम आगे टॉपिक में जाएंगे। तो इसे कहते हैं टी ऑन टाइम, इसे टी ऑफ टाइम, और ये टोटल टाइम, ऑन से ऑफ होने के बीच का जो कुल समय होता है, यानी T is equal to T on plus T off, ठीक है। अब बात करते हैं आउटपुट करंट की। अभी तक क्या होता था, ज़्यादातर जब चीज़ों में इंडक्टर अगर हटा दिया जाए तो हम जब भी पढ़ते थे तो जो भी आउटपुट वोल्टेज का ग्राफ होता था वैसा ही आई आउटपुट का भी ग्राफ होता था, होता था, आप लोग को याद होगा। मगर इंडक्टर केस में कुछ अलग हुआ था। यहाँ पर इसके जैसा ग्राफ इसका नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा, इसका कारण ये देखिए। आप लोगों को जब मैंने फ्री व्हीलिंग डायोड पढ़ाया था तो आप लोग को याद होगा सेम ऐसा ही डायग्राम बनाया था, एक बनाया था। उस टाइम पे डायग्राम क्या था आपका, मोड वन के लिए ऐसे आया था और मोड टू के लिए ऐसे ग्राफ आया था, याद है? आप फ्री व्हीलिंग डायोड वाला जो टॉपिक है उसको देख लीजिएगा एक बार याद रखने के लिए। इसमें मोड फर्स्ट था और इसमें मोड सेकंड था, इस तरह का ग्राफ आया था। ये किसका ग्राफ था? आउटपुट करंट का ऐसा ग्राफ आया था। यानी आपको याद होगा इस वाले ग्राफ के केस में मैंने आप लोगों को बताया था कि e to the power minus x का होता है ये ग्राफ, और इस वाले ग्राफ के केस में बताया था one minus e to the power minus x का होता है ये ग्राफ, याद है ना? एक ग्राफ ऐसे और एक ग्राफ ऐसे, और जब ये दोनों मोड आपस में जुड़ गए तो पहले ऐसे और फिर ऐसे, यानी T on T off, T on T off, ठीक है। सेम यही केस यहाँ पर भी हो रहा है, देखिए टी ऑन ये वाला ग्राफ, टी ऑफ ये वाला ग्राफ, ये वाला अगर e to the power minus x वाला है और ये वाला graph one minus e to the power minus x वाला, ये फ्री व्हीलिंग डायोड वाले चैप्टर में आपको ये ग्राफ क्लियर समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये आई नॉट का ग्राफ है, अगर आपको याद नहीं हो तो इसको एक नज़र मार लीजिएगा, ये इस तरह का है, क्लियर है। देखिए इस कंडीशन को यहाँ वाया डायग्राम अच्छे से समझाया गया है, इसके नोट्स में मैं आप लोगों को दे दूंगा, so don't worry about that, ठीक है। पहले इसको देख लीजिए अच्छे से। व्हेन स्विच इज क्लोज्ड तो क्या होगा, करंट ऐसे पास करेगी। When switch is not closed यानी यहाँ से ओपन हो जाएगा ये, तो करंट सिर्फ इतने पोर्शन में पास करेगी, and then free wheeling diode is behave like a short circuit. Clear? तो ये है आपका step down chopper, ठीक है, step down chopper आपको आगे भी बताएंगे इसके विषय में, ठीक है। और इसके फॉर्मूले, हाँ ये देख लीजिए एक बार ज़रा, नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे का बताएंगे। फॉर्मूला क्या होता है, वी आउटपुट, वी आउटपुट यानी output voltage equal to T on upon total time into input voltage, ये फॉर्मूला है। T is known as a chopping period, यानी चॉपिंग पीरियड जितना देर में चलता है, T on plus T off मिलाकर, पिछले अभी डायग्राम में भी दिखाया था। Alpha is known as a duty cycle, ये ड्यूटी साइकिल है, ठीक है। ड्यूटी साइकिल में चेंज करके हम लोग काफ़ी कुछ कंट्रोल करते हैं चॉपर को। ड्यूटी साइकिल का मतलब क्या होता है, टी ऑन और टी का रेशियो, यानी ऑन पीरियड का अपॉन टोटल चॉपिंग टाइम का ratio, that is known as a duty cycle, T on upon T. And F is known as a chopping frequency, and you also know about that the frequency is nothing but the inverse of time period. Frequency आपकी क्या है, टाइम पीरियड का जस्ट इनवर्स होती है, इसलिए F equal to one upon T. तो अगर यहाँ पर टी की बात करें तो टी तुम्हारा ये है, T on plus T off, और एफ की बात करें तो क्या है, one upon T on plus T off, chopping frequency. इसको हम यहाँ लिख दे रहे हैं one upon T on plus T off. अब इसमें तो समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ये टी की वैल्यू यहाँ रख दी है बस, ठीक है। तो आज के लेक्चर के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you so much.